Hello दोस्तों, अगर आपका blogger में ब्लॉग है तो आज के हम जानने वाले हैं कि कैसे आप अपने ब्लॉग में एक अच्छा सा थीम लगा सकते हैं, यानी अपना जो ब्लॉग का डिज़ाइन है वो चेंज कर सकते हैं। तो blogger ब्लॉग की हमारी ये सीरीज चल रही है इस चैनल पे। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था आप एक ब्लॉग कैसे बना सकते हैं, और इस बार हम देख रहे हैं कि कैसे आप उस ब्लॉग को डिज़ाइन जो है वो चेंज कर सकते हैं, है ना। तो आ, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वो ब्लॉग था जो पिछली बार मैंने बनाया था, ब्लॉग विद नवीन रांगर, ठीक है। तो इसमें अभी कुछ भी कस्टमाइजेशन नहीं है, इसका जो डिज़ाइन है वो भी इतना अच्छा नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ मोबाइल पे ये ब्लॉग कैसे दिखेगा, इस तरह का दिखता है, तो कुछ खास नहीं है इसमें। तो हम चाहते हैं कि इसका जो डिज़ाइन है वो थोड़ा खास दिखे, तो इसलिए हम यहाँ पे चले जाते हैं थीम में, ठीक है। तो जैसे आप थीम में जाते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे डिज़ाइंस दिखते हैं, लेकिन ये सारे डिज़ाइन जो है एक जैसे हैं, बस इनमें कलर्स का जो है वो थोड़ा सा डिफरेंस है। लेकिन हम चाहते हैं हमारे ब्लॉग को एक अच्छा सा डिज़ाइन मिले, तो इसके लिए हम एक बाहर से डिज़ाइन जो है गूगल से डाउनलोड करते हैं, फिर उस डिज़ाइन को यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको चले जाना है गूगल में और लिखना है blogger ब्लॉग themes. तो जैसे आप blogger ब्लॉग themes जो है वो सर्च करते हैं तो यहाँ आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन दिख जाते हैं, बहुत सारी वेबसाइट दिख जाती है। तो मेरे को पहले नंबर पे आपको गोया अभी टेम्पलेट्स दिख रहा है, तो मैं इस पर चला जाता हूँ। जैसी वेबसाइट खुलती है तो आपके सामने ढेरों जो है जो ब्लॉग के ऑप्शन, जो ब्लॉग की कोडिंग थी, कोडेड थीम्स हैं वो आपको दिख जाती हैं। तो मेरे को ये अच्छा लग रहा है तो मैं इसको देख लेता हूँ। तो जैसे ही इस पर मैंने क्लिक किया तो इस ब्लॉग थीम का नाम है ओकेरो ब्लॉग टेम्पलेट। तो इस तरह से आपका टेम्पलेट दिख जाता है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन हमें मिलते हैं। एक तो आप खरीद सकते हैं इसे, जो आप इसका प्रीमियम वर्जन है, लेकिन हमें प्रीमियम नहीं चाहिए, हमें चाहिए सिर्फ इसका फ्री वर्जन। तो फ्री वर्जन हम यहाँ से डाउनलोड कर देते हैं। और इनकेस कि अगर आप लाइव प्रीव्यू देखना चाहते हैं देखना चाहते हैं कि ये जो थीम है आपके ब्लॉग पे कैसे दिखेगी, तो आप यहाँ से लाइव प्रीव्यू कर सकते हैं। तो ये डाउनलोड हो चुका है हमारा। तो अब देखते हैं किस तरह से दिखता है। मैं यहाँ पे चले जाता हूँ फाइल मैनेजर में और यहाँ पे डाउनलोड्स में डाउनलोड हो चुका है। इनकेस कि आपके पास <coughs> जो है वो मोबाइल में आप ब्लॉग चला रहे हैं अपना, तो मोबाइल में भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बाद एक ऐप मिलता है प्ले स्टोर पे एक्स एम एल एक्सट्रैक्टर के नाम से, तो उसमें से आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट हो चुका है। तो ओकेरो फ्री वर्जन यहाँ पे एक्सट्रैक्ट यानी होता है कि एक फाइल जो होती है, जो, जो भी थीम हमें मिलती है इंटरनेट पे, तो वो जिप फाइल के टाइप में मिलती है। तो जिप में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उनमें से हमें बस एक चीज़ चाहिए होती है, थीम। ये है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स एम एल डॉक्यूमेंट, ये वाला, तो ये वाला थीम है। बाकी ये सब इसके साथ फोटो है और बाकी आ, कई सारे अलग अलग टाइप के इसके साथ फाइल्स है, लेकिन हमें सिर्फ अभी फिलहाल ये एक्स एम एल डॉक्यूमेंट चाहिए अपनी ब्लॉग पे पेस्ट करने के लिए। तो चलिए इसे अपने ब्लॉग पे लगा देते हैं। तो ब्लॉग पे लगाने के लिए सबसे पहले आपको चले जाना अपने थीम्स के ऑप्शन पे।
जैसे आप थीम के ऑप्शन पे जाते हैं तो इसके बाद आपको यहाँ पे कस्टमाइज़ का ऑप्शन मिलता है। इसके बगल में आपको ड्रॉप डाउन का ऑप्शन दिखता है। यहाँ से अगर आपका कोई इससे पुराना थीम है पहले से ही और आपसे चाहते हैं कि आप शायद आप बाद में उसे दोबारा लगाएं तो आप यहाँ से बैकअप कर सकते हैं। फिलहाल तो ये थीम किसी काम का है नहीं तो मैं इसे बैकअप नहीं करूँगा। यहाँ से रिस्टोर कर देते हैं। रिस्टोर करने के बाद यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन आता है, अपलोड कर देना है और आपके मोबाइल में जहाँ भी वो थीम है वहाँ आपको चले जाना है। तो फिलहाल मेरे डेस्कटॉप में यहाँ पे थीम है ओकिरो फ्री वर्जन, फाइल का आइकन दिख रहा है, तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अभी थोड़ा सा टाइम लेता है रिस्टोरिंग थीम, आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे रिस्टोरिंग थीम, तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा अपलोड होने में। तो थीम के बारे में बता दूं गाइस, बेसिकली ये थीम जो है वो कोडिंग होती है, H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट की कोडिंग होती है आपकी वेबसाइट पे, जिससे आपकी वेबसाइट का डिज़ाइन जो है वो बनता है, आपकी वेबसाइट फंक्शनल हो पाती है, है ना। तो यहाँ पे अभी हम रिफ्रेश करते हैं इसको, तो अभी वो जो हमने ब्लॉग बनाया था वो इस तरह का दिखने लगता है। तो दोस्तों अब आपकी वेबसाइट बहुत ही शानदार दिख रही है, ठीक है। तो यहाँ से आप थीम अपलोड कर चुके हैं। अगर इसके अलावा आप कोई दूसरा थीम चाहते हैं तो यहाँ पे गो आर बी टेम्पलेट बहुत अच्छी वेबसाइट है, इसमें जा सकते हैं। इसके अलावा आप कोई दूसरी वेबसाइट से भी थीम्स डाउनलोड कर सकते हैं और प्रोसेस सेम ही होता है सब में। तो इस तरह से यहाँ पे आपका बहुत ही अच्छा वेबसाइट बन जाता है, है ना। तो इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आप थीम में कोई कस्टमाइजेशन करें, कस्टम चेंज करें, तो आप यहाँ पे अगर आप कोडिंग की समझ रखते हैं वेब डेवलपमेंट की, तो आप एडिट एच टी एम एल में जा सकते हैं, है ना। यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो थीम चेंज करने पे, कैसे आप एक कस्टम थीम अपने ब्लॉग में लगा सकते हैं, blogger ब्लॉग में स्पेशली। तो I hope आपको पसंद आया हो। यहाँ से आप देख सकते हैं कि मोबाइल में किस तरह से दिखेगा ऐसी, और किस किस तरह के मोबाइल में किस तरह से दिखेगा, आप यहाँ से आप उसका देख सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और blogger ब्लॉग की दूसरी सीरीज, दूसरी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अलविदा।